Hey guys, welcome back to my YouTube channel once again. अगर आप 12th पास हो तो इस वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि 12वीं पास के लिए एक नई वैकेंसी है, फरवरी 2022 की एक नई वैकेंसी और बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। इसमें फॉर्म फीस भी बहुत ही कम लगने वाला है एंड गवर्नमेंट जॉब है, फुल्ली गवर्नमेंट जॉब है। सैलरी का पैकेज वगैरह भी अच्छा है और उसके अलावा बहुत सारा बेनिफिट्स भी आपको दिया जाता है, अलाउंस वगैरह जो भी होता है सब आपको बेनिफिट्स मिलेगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूँ, कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, ऑल ओवर इंडिया के लिए एलिजिबल है, कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर आप नए हो, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। जब भी कोई नई वैकेंसी आएगी तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये रहा नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया था और मेरी कोशिश ये रहती है कि जब भी कोई नई वैकेंसी आए तो नोटिफिकेशन के थ्रू ही आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाए। न्यूज़पेपर में भी अपडेट्स आता रहता है, बट मेरी कोशिश ये रहती है कि ज़्यादातर जो जॉब्स के बारे में बताया जाए आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू ही बताया जाए। तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूँ। सबसे पहले हम डिपार्टमेंट्स की बात कर लेते हैं, किस डिपार्टमेंट की वैकेंसी है और किस तरह की वैकेंसी होने वाली है, ठीक है। तो सब ये जो पेज है, ये टोटल जो है पैंसठ पेज का नोटिफिकेशन है, तो आप डिटेल्स में पढ़ना। मेन मेन चीज़ें जो है मैं वो बता देता हूँ आपको। यहाँ पे आप देख सकते हो, लोगो देख के ही आपको समझ में आ गया होगा कि ये SSC की तरफ से वैकेंसी आई हुई है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है। नोटिस रिलीज़ कर दिया गया है। एंड कंबाइंड हायर सेकेंडरी यानी टेंथ प्लस टू, मैंने ऑलरेडी बता दिया कि अगर आप 12वीं पास हो तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। तो यहाँ पे जो है ट्वेल्थ वालों के लिए है और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है एक फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, यानी हो चुका है ऑलरेडी। और लास्ट डेट जो रखा गया है वो सात मार्च तक रखा गया है और ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट करने का लास्ट डेट आठ मार्च तक रखा गया है। और बात अगर मैं लास्ट जो है यहाँ पे एग्ज़ाम वगैरह की बात करूँ तो, या करेक्शन की बात करूँ तो ग्यारह मार्च तक कर सकते हैं। और एग्ज़ाम का शेड्यूल जो है यहाँ पे मई में होने की मतलब पॉसिबिलिटी है, मे भी हो सकता है कि आगे बढ़ जाए, बट मई में बताया गया है, ठीक है। अब टीयर टू का एग्ज़ाम भी उसमें बता दिया जाएगा, लेकिन फर्स्ट ईयर का मई में होगा, टीयर टू का भी नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपको उसके बाद। पे स्केल की बात करूँ ना तो पे स्केल आपको अच्छा मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो एलडीसी की वैकेंसी है। एलडीसी को हम लोग कहते हैं लोअर डिवीज़न क्लर्क, ठीक है, जिसमें सैलरी का पैकेज उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार के बीच आपकी होने वाली है। उसके बाद अगर आप दूसरा पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो, पोस्टल असिस्टेंट के लिए अप्लाई करते हो, जिसको शॉर्ट शॉर्ट में जो है हम लोग शॉर्टिंग असिस्टेंट भी कहते हैं, तो पच्चीस हज़ार से सैलरी स्टार्ट होती है इसकी सैलरी। इसके अलावा भी और सा बेनिफिट मिलेगा। डाटा एंट्री ऑपरेटर को जो है दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया, ठीक है, एक डीई हो गया, ठीक है, जिसमें आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ से सैलरी स्टार्ट होती है, और data entry operator grade A की बात करूँ तो इसमें भी सैलरी उसी के अकॉर्डिंग स्टार्ट होती है, ठीक है। तो दो तरह की पोस्ट है इसमें।
वैकेंसी जो यहाँ पे बताया गया है, vacancy will be determined in due courses, update vacancy position will be uploaded on the website. तो नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में अभी जो है मेंशन नहीं किया गया है कि कितनी पोस्ट है, बट वो आगे मेंशन कर दिया जाएगा। रिजर्वेशन कैटेगरी का लाभ आपको मिलेगा अगर आप एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो तो आपको रिजर्वेशन कैटेगरी का भी लाभ जरूर मिलेगा। उसके अलावा जो है यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप फिजिकली चैलेंज्ड हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे कुछ बेंच मार्क दिया गया है। अब यहाँ पे नेशनलिटी क्या चाहिए, citizen of India, citizen of Nepal, Bhutan, आप इन जगह से बिलोंग करते हो तो ईजिली भी अप्लाई कर सकते हैं। वैसे ऑल इंडिया का कैंडिडेट तो एलिजिबल है ही। एज क्राइटेरिया जो है 18 से 27 साल के बीच रखा गया है। उसके अलावा अगर आप S C, S T, O B C वगैरह है तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर एस सी, एस टी हो तो 5 साल का मिलेगा, ओ बी सी हो तो थोड़ा सा कम मिलेगा। इस तरह से आप एज रिलैक्सेशन भी देख सकते हो। यहाँ पे जो है टोटल पैंसठ पेज का नोटिफिकेशन है, पूरी इन्फॉर्मेशन इसमें डिटेल्स में दी गई है। तो इस नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। एंड यहाँ पे देख सकते हो क्वालिफिकेशन क्या बताया गया है कि सात मार्च तक, सात मार्च तक जो है आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा जो बताया गया है candidate must have pass twelfth standard और equivalent examination from a recognised board और यूनिवर्सिटी। किसी भी इंडिया में किसी भी बोर्ड से अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखा है तो अप्लाई कर सकते हैं। सेम इसमें भी रखा गया है, डाटा एंट्री वालों में भी रखा गया है। लेकिन क्या है कि इसमें एक एक्स्ट्रा स्किल मांगा जाता है कि आपकी टाइपिंग वगैरह थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए। आप अप्लाई कैसे करोगे? अप्लाई करने के लिए जो है आपको S S C dot N I C dot in पर जाना होगा। अब यहाँ पे साइज़ वगैरह बता दिया गया है कि फ़ोटोग्राफ का क्या साइज़ होना चाहिए, तो 20 के बी टू 50 के बी के बीच जो आपकी फ़ोटोग्राफ की साइज़ होनी चाहिए, 3.5 सेंटीमीटर वाइड होनी चाहिए, 4.5 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। तो ये सब टर्म्स एंड कंडीशन इसमें दिया गया है, इसके बारे में आप खुद भी पढ़ सकते हो और डिटेल्स में जानकारी ले सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर की बात करूँ ना तो लगभग ऑल ओवर इंडिया में जो है इसका एग्जामिनेशन सेंटर होने वाला है। आप जिस स्टेट या जिस सिटी से बिलोंग करते हो आप वहाँ पे चेक कर लेना कि जो क्या नियरेस्ट क्या है। एंड यहाँ पे देख सकते हो एग्ज़ाम जो फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम होगा फर्स्ट ईयर का, उसमें क्या पूछा जाएगा, इंग्लिश लैंग्वेज जो बेसिक नॉलेज होती है वो पूछा जाएगा। क्वेश्चंस मैक्सिमम जो है मार्क्स वो 25 से 30 के आसपास होने वाला है, ठीक है। उसके बाद जनरल इंग्लिश इंटेलिजेंस पूछा जाएगा, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड, जनरल अवेयरनेस वगैरह सब पूछा जाएगा। तो 60 मिनट रहेगा, ठीक है, या 80 minutes for candidates eligible for subscribe as per para 8.2 8.2। तो इस हिसाब से देख सकते हो टाइम वगैरह सब मेंशन कर दिया गया है। आगे यहाँ पे बताया गया है लैंग्वेज के बारे में डिटेल्स में बताया गया कि क्या क्या पूछा जाएगा। नंबर सिस्टम में जैसे यहाँ पे क्वांटिटी एप्टीट्यूड है जिसमें number system, fundament, arithmetical operation, ये सब क्या क्या पूछा जाएगा पूरा सिलेबस भी यहाँ पे बता दिया गया है। तो इससे क्या होगा कि आपको प्रिपरेशन करने में आसानी होगा, आप इजीली जो है प्रिपरेशन कर पाएंगे। Typing test for L D C and J S A and postal assistant, तो टाइपिंग टेस्ट भी आपका होगा। टाइपिंग पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है। अगर आपने पहले टाइपिंग नहीं किया हुआ तो आपको स्टार्ट कर देना है ताकि टाइपिंग की स्पीड आपकी अच्छी हो जाए। तो इस तरह से जो है आप ईजिली अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन का प्रोसेस तो पता ही है आपको।
तो एक वैकेंसी थी एंड 100% जेन्युइन वैकेंसी है, इसमें किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हो। SSC CHSL की वैकेंसी है एंड इस वीडियो को आप शेयर भी करें, अगर किसी को इस वैकेंसीज़ के बारे में पता नहीं है तो उसको बताएं और इसके लिए अप्लाई जरूर करें। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपने यहाँ तक इस वीडियो को देख लिया है तो एक लाइक ज़रूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ये जो नोटिफिकेशन आप देख रहे हो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके telegram ज्वाइन करके आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you so much once again.